हलो और वेलकम स्ट्रेंड्स आपका स्वागत है करण गुपता टुटोरियल क्लासेस में जिसमें हम आज बात करेंगे एक भूती इंपोटेंट टॉपिक के बारे में जो की क्वालिटी कंट्रोल लेप साथी साथ एनलाइसेस के परपस से भूती इंपोटेंट है और वो टॉ वेलिडेट करते हैं ICH एक European Agency है जिसका full form है International Community of Harmonization और अब हम सबसे पहले हम यह समझेंगे कि मेथट क्या होती है है validation क्या होता है और method validation क्या है और साथी साथ method validation का importance क्या है हमारी pharmaceutical फिल्ड में तो बन रही है हमारे साथ तो अब हम बात करते हैं सबसे पहले कि method क्या होती है देखे किसी भी component को analyze करने के लिए हम जो procedure use करते हैं उसको कहा जाता है method as an example आप अगर कोई laboratory के अंदर कोई practical perform कर रहे हैं कोई essay लगा रहे हैं ठीक है कोई titration perform कर रहे हैं या जो भी आप एक sutix के अंदर कोई product synthesize कर रहे हैं sutix के अंदर कोई doses form बना रहे हैं medicinal chemistry के अंदर आप एक प्रोड़क्स synthesize कर रहे हैं तो आप method को follow करते हैं वह method जो होती है basically उसी method के हम बात कर रहे हैं और हम उसी method को validation की बात कर रहे हैं तो यह वह method है जिस्म को आप प्रेटिकल में समझाऊंगा तो सबसे पहले तो आपको क्लियर हो गया कि मेथट क्या होती है दूसरी चीज यह कि मेथट के बाद होता है वेलिडेशन देखेंगे वेलिडेशन के उपर मैंने एक प्रॉपरली वीडियो बना रखा है पहले से आप उस वीडियो को देख सकते हैं मैं साइड मे लिंक भी सेंड करतूंगा जिसमें मैंने सिस्टमेटिकली समझा है कि वेलिडेशन आखिरकार होता क्या है फिर भी में आपको एक मोटे मोटे फोम में आपको समझा दें कोशिश करता हूं कि वेलिडेशन आखिरकार होता क्या है वेलिडेशन का मतलब यह होता है कि कि किसी moton vehicle industries का ठीके, वहाँ पर क्या होता है कि जिसे कभी कोई कार बनती ही है तो कार की वो टेस्टिफिंग करते हैं कैसे करते हैं, जिसे आप एक नई कार बनाई उन्होंने उस नई कारदी वो टेस्टिफिंग कैसे करेंक रेंके कि उस कार को वो अच्छे रास्तों पे निकाल चलाएंगे, फिर उसको खराब रास्तों पे चला के देखेंगे, उबड़ खाबड रास्ते जो होते हैं, उसके बाद उसको भरी गर्मी में चलाएंगे, भरी गर्मी में उसकी टेस्टिंग करेंगे, बरसात पे टेस्टिंग करेंगे, पानी ग test procedure को ही कहा जाता है validation मतलब उन्होंने उस गाड़ी को cross check करके यह चेक किया कि उनकी गाड़ी जो है या उनका जो product है वो प्रॉपरली है कि नहीं है सेम यहां पर भी हम करते हैं कि जो method हम develop कर रहे हैं वो उसको हम properly cross check करते हैं हर parameter में जिससे वो method जो है वो प्रॉपरली accurate result दे और सही result दे और systematically result दे तो इन parameters method को हम हर parameter में चेक करते हैं और फिर जब वो properly सही होती हो method उसके बाद हम उसको use करना स्टार्ट करते हैं और उसको फिर हम analysis purpose में यूज करते हैं तो method तो अलग-अलग type की होती जिसे में आप गता है हैं ऐसे लगा रहे हैं तो यह जित्ते भी आप procedure यूज करते हैं यह method होती है उसी method को हम validate करते हैं बेसिकली method validation कहां पर होता है अगर हम pharmaceutical industry की बात करें तो method validation का use वहां होता है कि जैसे मान लिजे किसी industry के अंदर कोई नया product बनने वाला है या कोई नया product चालू हो रहा है वो product बनना स्टार्ट हुआ तो सीधी सी बात है जब वो product बनेगा तो उसकी QC भी करनी पड़ेगी मतल कुन नया है तो उस product के लिए आपको एक नई method बनानी पड़ेगी जिससे उसका हम ऐसे लगा सके उसकी purity testing कर सके अलग-अलग instrument है मतलब आपको HPLC के एक method बनानी पड़ेगी जिससे उसी method का use करके हम HPLC में उसकी testing करेंगे UV पे एक method बनानी पड़ेगी जिसका use करके हम UV पे उ उस method को different different parameter में, जो कि ICH guideline द्वारा दियेगा है, उन parameters में हम उस method को check करते हैं, और अगर उस method के result satisfactory होते हैं, तो फिर वो method जो होती है, वो आपके lab के अंदर, मतलब वो method अगर satisfactory results दे रही है, सही results दे रही है, और वो properly validate हो चुकी है, तो वो validated method जो होती है, फिर वो QC में जाती है, और फिर QC के जो analyst होते हैं, वो उस method का use करके drug को analyze करते हैं, तो basically method validation का बहुत जादा importance है, क्योंकि जब भी कोई नया product बनेगा, नया product synthesize होगा, तो उसके साथ आपको नई QC की method भी बनानी पड़ेगी, बट उसको पहले आपको validate करना पड़ेगा, और उसको जब आप cross check कर लोगे, और आप पुरी तरीके से satisfy हो जाओगे, कि ये method बिल्कुल accurate है, इसमें कभी भी कोई problem नहीं आएगी, हमेशा ये सही result देगी, तो आप उसको फिर use करते हो QC के अंदर, और फिर उस drug को analyze करते हो, एक point तो यह हो गया, एक दूसरा point भी यह है, कि method validation का result जरूरी इसलिए है, कि अगर आपने method को validate नहीं किया, और आपने उसको QC में उस method को use करने लग गये, और उस method के अंदर कोई गलत result आगया, मान लिजे, drug fail हो गई, उसी method का आपने use करा, बट आपने उसको validate नहीं करा था, और वो drug fail हो गई, तो जो analyst होगा, वो यह कहगा, कि method गलत थी, इसलिए drug fail होई, हो सकता है कि analyst की गलती हो, बट analyst अपनी गलती ना मान के method की उपर डाल देगा, कि जो मैंना method यूज करी थी analysis में, वो ही गलत थी, इस वज़े से जो है, वो drug fail हो गई, इसलिए हर method को पहले validate किया जाता है, उसको different parameters पे check किया जाता है, कि वो method proper result दे रही कि नहीं दे रही है, उसके बाद वो method जो है, वो QC lab के अंदर आती है, इससे होता यह है, कि अगर अब कोई drug fail हो जाती है, कोई analysis fail हो जाता है, तो यहाँ पर गलती method की नहीं मानी जाएगी, analyst की मानी जाएगी, या तो analyst की मानी जाएगी, या तो drug impure है, दो चीजे हो सकती है, या तो drug impure होगी, या तो गलती analyst से हुई होगी but method तो आपकी properly validate थी accurate थी तो आप method की कोई गलती नहीं है method बिल्कुँ सही है क्योंकि वो पहले सही R&D में check होके आई है और वहाँ पर उसने सही result दिये है और साथ ही साथ जब उसका validation किया गया था तब भी वो satisfactory result दे रही थी इसी लिए हर method को पहले validate किया जाता है और उसी के बाद वो use करती है इसी लिए जो method development department होता है R&D का अलग से department होता है जो की होता है method development department और उस department का केवल यही काम होता है कि जब भी कुछी industry में कोई नया product launch होता है तो वो उस product की checking के लिए उसकी testing के लिए उसकी QC के लिए नई methods का नई methods develop करते हैं और पहले method को develop किया जाता है और develop करने के बाद उसको validate किया जाता है यह दोनों चीज़ें सात्मी चलती है पहले आपको एक नई method बनानी पड़ेगी और फिर उसको validate करना पड़ेगा अगर वो method fail हो जाती है validation में तो आपको फिर एक नई method बनानी है फिर validate करना है यह method development का काम तब तक चलता रहेगा जब तक एक method validate नहीं हो जाती है वो सकता है कि आपके पास आपने 5 method develop करी किवल एक product की 5 method develop करी एक product की मैं भी आगे बताऊंगा कि method develop कैसे होती है बट अगर मान लीजिए आपने एक product है आपका और उसके लिए आपने 5 HPLC की method develop करी 5 HPLC की method develop करी और सारी पाचों की पाचों method उस drug का ऐसे लगाती है उसकी purity testing के लिए तो हम उन पाचों को validate करेंगे और उसमें हम ये check करेंगे कि उसमें सबसे अच्छा result किस method का आ रहा है और जिस method का सबसे अच्छा result आएगा हम उस method को QC के अंदर use करेंगे और उसी को हम ऐसे SOP standard operating procedure मानेंगे तो validation, method validation का बहुत ही ज़ादा importance है तो मैं आशा करता हूँ कि आपको ये मेरा जो point है कि method क्या होती है, method validation क्या होता है validation क्या होता है और उसका pharma industry और QC के अंदर कितना ज़्यादा importance है ये मैं आपको समझा चुका हूँगा फिर भी अगर आपको कोई doubt है कोई इस type का question समझ में नहीं आ रही है कोई बात clear नहीं हो रही है तो आप इसका part 2 देखिए part 2 में मैं आपको बिल्कुल systematically समझाओंगा कि method validate कैसे की जाती है उसके कौन-कौन से points होते है और उन points का क्या importance है तो बने रही है मेरे साथ और देखते रही है इसका part 2 भी तो जैसे कि हमने जो हमारा first part था method validation का इस part में हमने ये देखा कि method validation अकिरकार होता क्या है और ये क्यूं जरूरी है अब part 1 के बाद अब हम बात करेंगे part 2 के अंदर जिसमें हम ये बात देखेंगे कि part 2 के अंदर क्या-क्या important है method validation के अंदर इसे कौन से point है जो काफी important है और हमारे ध्यान देने योग्य है जिससे हम method validation को और अच्छे से समझ सकते हैं तो part 2 में हम मिलते हैं और ये बात करेंगे कि इसे कौन-कौन से important point है जो method validation को affect करते हैं और बहुत जरूरी है एक important information कि अगर आप भी इन इस्ट्रूमेंट पर ट्रेनिंग करना चाहते हैं तो you are most welcome in our institute इस्टिटीट का address और सारी information चाहे वो email ID हो या चाहे उसका mobile number हो हमारा वो सभी हमने description box में दिया हुआ है आप हमसे directly contact कर सकते हैं और अगर आपकी कोई क्यूरी है तो वो भी आप हमको बता सकते हैं साथी साथ अगर आप कुछ essay projects work से जुड़ा हुए है कोई PhD work से जुड़ा हुए है या आप कोई essay course से जुड़ा हुए है जहां पर आपको इन instruments की requirement है या आपके पास कुछ essay sample है जो इस particular instruments पे ही run हो सकते हैं बट वो आपके पास available नहीं है तो हमारा institute AC consultancy service भी provide कराता है और उससे related information भी हमने हमारे link box के अंदर और description box के अंदर आपको provide कराई है तो बने रही है हमारे साथ और हमारा video देखते रही है साथी साथ हमारे channel को subscribe करें और bell icon को hit करें Thank you